हेलो फ्रेंड्स, ये आप हैं, ये हम हैं और आज हम insurance में सीखने वाले हैं principles of insurance. तो फ्रेंड्स, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में इसको कई बार पूछा जाता है, प्लस ये नॉलेज के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो आज हम इसको सिंपल वे में सीखेंगे, एकदम आसान वे में, और ये नॉलेज सबको होना चाहिए। इसके लिए मैक्सिमम लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए, आपके फैमिली मेंबर्स को भी इसका ज्ञान होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं principles of insurance. ये आपके सामने सेवन principles है insurance के। कितने? सेवन। स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सातों principles को बहुत अच्छे से याद करना है। Utmost good faith, insurable interest, indemnity, proximate cause यानी कॉजा प्रॉक्सिमा भी कहते हैं, सब्रोगेशन, कंट्रीब्यूशन, मिटिगेशन। एक एक करके मैं बताता हूं और बहुत सारी बातें मैं आपको अभी बताने जा रहा हूं। इस वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक ध्यान से देखना है। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में चैप्टर वाइज वीडियोस का लिंक दिया हुआ, तो आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएंगी। कोई भी आप मेरा वीडियो देखते हो ना तो डिस्क्रिप्शन चेक करेंगे ना तो कई वीडियोस का लिंक दिया रहेगा, वहां जाके देख सकते हो। या फिर आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करोगे, कैसे क्लिक करोगे लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूं प्लेलिस्ट में कैसे जाके चेक करना। फिलहाल हम स्टार्ट करते हैं principles of insurance. Point number one, principle number one is utmost good faith. Utmost good faith का मतलब होता है कि insurance, जैसे कि आपको पता है, अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो उसको जरूर देखिएगा, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Terms of insurance की हम बात कर रहे हैं, insurance क्या होता है। तो अटमोस्ट गुड फेथ क्या होता है फ्रेंड्स, कंपनी और हमारे बीच में करार हुआ है, insurance कंपनी और हमारे बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, उसमें ये प्रिंसिपल क्लियर लिखा हुआ है, पॉलिसी में चेक कर लेना। अटमोस्ट गुड फेथ का मतलब है कंपनी कहती है कि हम आप पे विश्वास कर रहे हैं, आप जो भी हमें इंफॉर्मेशन दे रहे हो हम उस पर विश्वास कर रहे हैं। तो अगर हमें पता चला कि आपने हमारे साथ विश्वासघात किया है तो आपके साथ जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको वॉइड यानी कैंसिल माना जाएगा, हम आपको कोई पैसा नहीं देंगे। इसके लिए जितना हो सके insurance लेते समय आप में छुपाना नहीं है। अगर आप छुपाते हो तो सामने वाले को बेनिफिट मिलेगा, यानी कंपनी जब पैसा देने का टाइम आएगा कंपनी बहाना ढूंढेगी और आपको पैसा नहीं देगी। आज भी लाखों केसेस insurance के पेंडिंग पड़े हैं, कोर्ट के चक्कर काट रहे हैं परिवार वाले। तो insurance पॉलिसी लेते समय आपने कुछ भी छुपाना नहीं है, ये याद रखिएगा। कैसे मैं उसका एग्जांपल देता हूं, लेकिन राइट हैंड साइड में एक वर्ड दिया है उब्रिमिफाई। उब्रिमिफाई क्या है फ्रेंड्स, एक लैटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब वही होता है जो अंग्रेजी में लिखा हुआ है अटमोस्ट गुड फेथ। मतलब क्या है, मैं आपको इस प्रिंसिपल का एक एग्जाम्पल देता हूं ताकि आपको एग्जाम में भी लिखने में आसानी हो।
फॉर एग्जाम्पल, एक बंदे ने insurance किया पांच लाख रुपए का, कंपनी ने उसको पॉलिसी इशू कर दी, मेडिकल वगैरह नॉर्मल चेकअप जो होता है वो हो गया। उसमें पूछा गया मेडिकल चेकअप के समय, भाई तेरे को कुछ ऐसी कुछ बीमारी है जिससे तुम्हारी डेथ हो सकती है? बोला no, I am okay, I am all right, I am एकदम फाइन, कोई बीमारी नहीं है, मैं तो एकदम फिट हूँ, हिट हूँ, ठीक है, पॉलिसी इशू हो गई। अब मुश्किल से तीन साल भी नहीं हुए क्लेम पेपर्स आ गए। क्लेम का मतलब पता है, परिवार वाले पैसा मांग रहे, बंदा मर गया। तो क्या बंदा तीन साल में मर सकता है? सर तीन साल क्या, तीन मिनट में भी मर सकता, बराबर। लेकिन जब पैसा मांगा जा रहा है तो रीजन ऑफ डेथ लिखा नहीं है कि ये बंदा मरा कैसे। कंपनी को लगा दाल में कुछ काला है, तो सीआईडी इंस्पेक्टर दया दरवाजा तोड़ के उसको अपॉइंट किया। यानी एलआईसी वाले इंक्वायरी करने के लिए आते हैं और पड़ोसी बहुत नेक दिल इंसान होते हैं। कैसे, मैं आपको समझाता हूं। अब एलआईसी वाले इंक्वायरी करने के लिए आए तो पड़ोसियों से पूछा, फ्लैट में बंदा रहता था तो पूछा भाई आपके ऊपर वाले फ्लैट में बंदा जो रहता था कुछ दिन पहले उसकी डेथ हो गई। तो पड़ोसी तो नेकदिल इंसान होते हैं, अरे आइए आइए बैठिए, और नहीं बताने वाली बातें तो वो पहले ही बता देते। इसके लिए पड़ोसी के साथ रिलेशनशिप बहुत अच्छा रखिएगा, बाकी आप समझदार हैं। तो उन्होंने बताया बंदा बहुत अच्छा था, नेकदिल इंसान था। बंदे का ना पाँच साल से टाटा हॉस्पिटल में इलाज चल रहा था, पाँच साल से। Tata hospital is famous for cancer, it is famous for treatment of cancer. गलत जवाब ना दें, बराबर। अब बंदा पांच साल से इलाज कर रहा है कैंसर का, और पॉलिसी कब ली? तीन साल पहले। यानी बंदे ने ये बात छुपाई, कंपनी को ये बात पता चल गई, कंपनी पैसा नहीं देगी, कॉन्ट्रैक्ट इज वॉइड, क्योंकि आपने हमारे साथ विश्वासघात किया है, आपने हमें छुपाया नहीं। तो क्या बताना चाहिए? बिल्कुल बताना चाहिए। अगर आप बता देते हो तो, तो भी insurance होता है, नाइन्टी परसेंट insurance होता ही है, बस प्रीमियम का अमाउंट थोड़ा ज़्यादा रहता है। जितना छुपाओगे उतना अपने आप को नुकसान पहुंचाओगे, ये प्रिंसिपल यही कहता है। Point number two, insurable interest. Insurable interest का मतलब क्या होता है? जिस चीज़ का हम insurance कर रहे हैं उसमें हमारा इंटरेस्ट होना चाहिए, स्वार्थ होना चाहिए। अगर वो चीज़ सही सलामत है तो हमें बेनिफिट होना चाहिए, अगर वो चीज़ नष्ट हो जाती है तो हमें लॉस होना चाहिए, तो ही ये प्रिंसिपल एप्लीकेबल है। मैं आपको समझाता हूं। मैंने दुकान का insurance किया, मैंने दुकान का insurance किया। insurance करने के अब contract period is one year, insurance करने के दो महीने बाद दुकान बेच दी।
दुकान बेचने के बाद उसमें आग लग गई तो क्या कंपनी मुझे पैसा देगी? देगी कि नहीं देगी? नहीं देगी। क्यों नहीं देगी? क्योंकि अभी मेरा उस प्रॉपर्टी में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मुझे फाइनेंशियल लॉस हुआ ही नहीं है, तो उसमें मेरा इंटरेस्ट का होना बहुत जरूरी है, जिसको हम बोलते हैं इंश्योरेबल इंटरेस्ट। कंपनी बोलती है तुम्हें नुकसान होगा तो हम भरपाई करेंगे, यहां तो तुम्हें नुकसान हुआ ही नहीं, तो जिसको नुकसान हुआ वो बंदा गया भाई मेरे को पैसा दो, भाई तुमको क्यों दे, हमने तुम्हारे साथ करार नहीं किया। तो ये आपको पता होना चाहिए। एग्जाम्पल नंबर टू क्या होता है, जिस चीज में हमारा इंटरेस्ट होता है ना हम उसको संभालते हैं, हम उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं करते। Example number two, newly wed couple, नया नया जोड़ा, न्यूली वेड कपल, हनीमून से होके आया, मस्त एंजॉय करके आया, तो बहुत घूम के आए इधर उधर, पिक्चर विक्चर मस्त फोटोज वगैरह ले लिए, हम यहाँ घूम के आए, फेसबुक एक्सेट्रा पे अपलोड कर दिए, सब अच्छा था। एक दिन वाइफ को पता चला कि मेरे हब्बी का इतने करोड़ का insurance है और ये बंदा मेरे को मेकअप के लिए पैसा नहीं दे रहा है। बस फिर क्या था, उसने अपने एक्स के साथ मिलके इसका वाई जेड कर डाला। बाकी सावधान क्राइम पेट्रोल में बताते रहते। एक पिक्चर आया था बहुत पहले अक्षय कुमार का, बॉबी देओल का, अजनबी, उसको जरूर देखिएगा, उसमें ये पॉइंट बताया गया है। यानी अगर वाइफ अपने हस्बैंड का मर्डर प्लान करती है, यानी उसका अपने हस्बैंड की लाइफ में इंटरेस्ट नहीं है, कंपनी पैसा नहीं देगी। एग्जाम्पल नंबर टू, बंदा सुसाइड करता है, तो सुसाइड कर रहा है तो सुसाइड केस में भी कंपनी पैसा नहीं देगी, क्योंकि अभी आपका अपनी लाइफ में इंटरेस्ट नहीं है। सुशांत सिंह केस का रिसेंटली आपने सुना रहेगा, सुसाइड प्रूव हो जाता तो कंपनी पैसा नहीं देती। अब सुसाइड इंसान ने क्या हालत में किया वो डिपेंड करता है कई सारी सिचुएशन के ऊपर। कभी-कभी कंपनी पैसा दे भी देती है, लेकिन वो कितना देती है वो उनके ऊपर डिपेंड करता है, डिपेंड्स। तो यहाँ पे हम बात करें तो जिस चीज़ का हमने insurance किया उसमें हमारा इंटरेस्ट का होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो चीज़ सही सलामत है तो हमें खुशी होगी, वो नष्ट हो जाती है तो हमें दुख होगा, लॉस होगा, उसकी भरपाई कंपनी करेगी। That is insurable interest. Point number three, indemnity. Indemnity का मतलब क्या होता है? Compensation for loss. Company कहती है हम आपको उसी पोजीशन में लाएंगे prior to the happening of the events. नुकसान होने से पहले आप जिस पोजीशन में थे हम आपको उसी पोजीशन में लाएंगे, that is indemnity. For example, आप कार के मालिक हो, आपने नई कार ली, मस्त कार कुछ दिन तक चलाई, एक दिन आपने होटल के बाहर कार पार्क की और होटल में खाना खाने गए।
खाना खाने के बाद वेटर को टिप देने के बाद बाहर आके देखा कि आपकी कार दिख नहीं रही है। सामने वाला इंसान बोल रहा भाई साहब नीचू देखो नीचू। तो वहाँ देखा कि कार एकदम पिचक गई है। कैसे? वो क्या है, जो आपने कार पार्क की थी ना, ढलान से रोड रोलर आ रहा था, उसकी ब्रेक फेल हो गई और वो कार का कचुम्बर निकल के आगे चला गया। आगे चल के रोलर अपने आप रोड रोलर जो रुक गया। तो आप होटल में खाना खाने से पहले थे कार के मालिक और अभी आप हो गए भंगार के मालिक। आपने रोते रोते कंपनी को कॉल किया, कंपनी ने बोला टेंशन मत लो, ये लो भाई हम तुमको पैसा देंगे, हम तुमको पैसा देंगे, वापस से तुमको हम बनाएँगे फ्रॉम भंगार का मालिक टू कार का मालिक। That is indemnity. Company कहती है कि हम आपके नुकसान की भरपाई करेंगे, लेकिन ये life insurance में एप्लीकेबल नहीं है क्योंकि इंसान किसी भी मृत व्यक्ति को जीवित नहीं कर सकती। Life insurance को दो ही principles एप्लीकेबल है, फर्स्ट टू, और सातों के सातों जनरल insurance को एप्लीकेबल है। कैसे, मैं आपको आगे बताने वाला हूं। Point number four, proximate cause and nearest cause, इसको कॉजा प्रॉक्सिमा भी कहते हैं। कई बार क्या होता है ना, नुकसान के एक से ज्यादा कारण होते हैं, नुकसान के कई कारण होते हैं। जिसका insurance किया है उसका ही पैसा मिलेगा। जैसे आपने कांजीबाई वाली पिक्चर देखी, act of God, oh my God. अरे भाई तुमने फायर पॉलिसी ली है, यहां पे एक्ट ऑफ गॉड हुआ है तो हम पैसा नहीं देंगे, ऐसा होता है। 26 जुलाई 2005 मैक्सिमम लोगों की दुकान में पानी आ गया था, फ्लड का सिचुएशन था मुंबई में। तो बहुत सारे लोगों ने insurance कंपनी को बोला पैसा दो, बोला पैसा क्यों देंगे, पॉलिसी ली है तुमने fire insurance की और यहां तो आग लगी नहीं, धुआं तो है ही नहीं, पानी आने से तुम्हारा नुकसान हो तो हम पैसा नहीं देंगे। तो नियरेस्ट कॉज देखा जाता है नुकसान का, मेन कॉज, अगर वो उसमें कवर्ड है तो पैसा मिलेगा, नहीं कवर्ड है तो पैसा नहीं मिलेगा। क्लियर है? एक्ट ऑफ गॉड आपने पिक्चर देखी होगी, ओ my God, O M G, जरूर देखिएगा। Next point is subrogation. Subrogation का मतलब होता है special right to insurance company to recover the damage property, to recover the damage property. अगर कंपनी हमें पूरा कॉम्पेंसेशन दे रही है तो जो डैमेज की हुई प्रॉपर्टी है वो कंपनी लेके जाएगी। अभी अभी मैंने आपको बताया कार का मालिक हो गया भंगार का मालिक, कंपनी तुमको पूरा पैसा दे रही नहीं, नई कार ले लो, वो भंगार कंपनी लेके जाएगी अपने साथ। क्यों? दो रीजंस है। एक तो ये भंगार में भी बेचेंगे तो कुछ ना कुछ पैसा आएगा, पांच हजार दस हजार जो भी, तोल के भी बेचेंगे तो किलो के हिसाब से भाई पांच हजार दस हजार भी एक रकम होती है। Aim of insurance is to cover the risk and not to earn profit. याद कीजिएगा, कंपनी कहती है कि आपको प्रॉफिट नहीं कमाना है, रिस्क कवर हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो पूरा पैसा दिया तो डैमेज की हुई प्रॉपर्टी कंपनी अपने पास रखेगी ताकि आपको प्रॉफिट ना हो और कंपनी अपने लॉस को कम करने की कोशिश करेगी। डूबते को तिनके का सहारा बोलते हो ना भाई, तो कंपनी कुछ हद तक अपना नुकसान कम करेगी। एग्जाम्पल नंबर टू, ये भंगार कार कोर्ट में सबूत के तौर पे पेश किया जाएगा। जिस बंदे के रोड रोलर की वजह से इस कार का एक्सीडेंट हुआ है, कंपनी को नैरो लैग, इतने लाख रुपए का नैरो लैग, तुम्हारी भाषा में चूना लगा, तो उसके ऊपर केस किया जाएगा और लॉस रिकवर करने की कोशिश की जाएगी। तो इसके लिए डैमेज की हुई प्रॉपर्टी कई बार कंपनी अपने साथ लेके जाती है when full compensation is paid. That is principle of subrogation. Point number six, contribution. Contribution यानी शेयरिंग की हम बात करें, कुछ लोग ना डबल insurance करते हैं, प्रॉपर्टी एक insurance अनेक, प्रॉपर्टी एक insurance अनेक। भाई दस लाख की प्रॉपर्टी है, दो कंपनी के पास insurance किया, दोनों कंपनीज के पास आपने दस दस लाख का insurance कर लिया है। आज दस लाख की प्रॉपर्टी जल के राख हो गई, खाक हो गई, तो दोनों कंपनियां कितना कितना देंगी? टोटल दस लाख ही मिलेगा आपको। क्यों टोटल दस लाख मिलेगा? Yes, aim of insurance is to cover the risk and not to earn profit. दोनों आपस में शेयर करेंगे, कंट्रीब्यूट करेंगे, शेयरिंग, कंट्रीब्यूशन। ए कंपनी अगर आपको दस लाख दे रही है तो बी कंपनी से पांच लाख ले लेगी एंड वाइस वर्सा, या दोनों मिलके पांच पांच लाख रुपए अपना अपना देंगे, आपको टोटल दस लाख ही मिलेगा। अगर ये प्रिंसिपल नहीं होता तो हर इंसान क्या करता, मस्त दुकान बनाता, लाखों रुपए खर्च करता और किसी को एक दो लाख रुपया दे देता, अच्छे से आग लगाना भाई, दस कंपनी के पास insurance कर देता हूं, सब जगह से पैसा आएगा, फिर धंधा करने की क्या जरूरत है, फिर तो प्रॉफिट कमाने का ये सबसे आसान तरीका है। तो कंट्रीब्यूशन आपने समझा। अब सवाल यह है कि बंदे ने डबल insurance क्यों किया? फॉर प्रोटेक्शन। डर रहता है कल को ए कंपनी पैसा नहीं देती है तो मैं पूरा पैसा बी कंपनी से वसूल कर सकता हूं। अब सवाल यह है कि कंट्रीब्यूशन में पैसा तो शेयर करके देंगे, अगर ए ने पूरा पैसा दिया तो वो बी से हिस्सा ले लेगी, कंपनी को पता कैसे चलेगा? पड़ोसी नेक दिल इंसान होते हैं, इंक्वायरी होती है। तो एक तो ये, दूसरा प्रिंसिपल नंबर वन आप भूल गए, अटमोस्ट गुड फेथ, आपने खुद छुपाना नहीं है, सब सच सच बताना है, तो आपको कंपनी को सब बताना पड़ेगा। या फिर कंपनी आपस में एक दूसरे को कांटेक्ट करके पूछती है। कॉल आजकल फ्री हो गया ना कॉलिंग, तो आपको तो पता ही है जियो की वजह से। भाई ये कंपनी के क्लेम पेपर, ये प्रॉपर्टी के क्लेम पेपर से आपके पास आया है क्या? अगर आपके पास आया तो आपका भी बचेगा पैसा, मेरा भी बचेगा, दोनों मिलके शेयर करेंगे, सामने वाले को उतना ही देंगे जितने की संपत्ति गई है। क्लियर है? Last one is mitigation. Point number seven is mitigation का मतलब होता है मिनिमाइजेशन ऑफ लॉस। कोशिश करना है कि नुकसान कम से कम हो। insurance का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप पैसिव रोल प्ले करेंगे, तमाशा देखेंगे। फॉर एग्जाम्पल, दोपहर के टाइम पे आग लगी, आप खाना खाने गए थे, आके देखा तो आपकी दुकान के बाहर भीड़ लगी है, जैसे कांजी भाई की दुकान के बाहर भीड़ लगी थी, आपकी दुकान जल रही है, सब लोग आपको बोल रहे तेरी दुकान जल रही है, आप बोलते हो टेंशन मत लो, insurance किया हुआ है, आने दो पैसा कंपनी से, एकदम चकाचक दुकान बनाऊंगा मार्केट में, लोग देखते रह जाएंगे। और ये वीडियो रिकॉर्डिंग अगर insurance कंपनी को मिल गई ना, कंपनी तुमको कोई पैसा नहीं देगी, क्योंकि तुमने प्रॉपर्टी को बचाने की कोशिश नहीं की। प्रॉपर्टी को बचाने का मतलब आपने आग में कूद जाना है, अपनी जान गंवानी, ऐसा नहीं है। कोशिश करो कि नुकसान कम से कम हो। फायर एक्सटिंग्विशर है तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, गुड्स को बाहर निकालने की आपको अगर जो है चांस मिलता है तो उसको बाहर निकाल सकते हैं, या नहीं कर सकते तो at least you should call fire brigade को आप कॉल कर सकते हो। बैलेंस नहीं था भाई, इमरजेंसी कॉल्स फ्री रहती हैं। तो ये सब आपने करना है, आपने तमाशा नहीं देखना, आपने कोशिश करनी है कि नुकसान कम से कम हो। तो friends, these were the principles of insurance. अब ध्यान से सुनिए जो मैं आपको चीजें बताने जा रहा हूं। Principles of insurance की बात करें तो मैंने अभी भी बताया था दो प्रकार का insurance होता है, प्रीवियस वीडियो में बताया था, रिपीट कर रहा हूं। ये जो दो प्रकार का insurance होता है, life insurance को दो principles एप्लीकेबल है, स्क्रीन पे देखो, take the screenshot. Life insurance को दो principles एप्लीकेबल है और जनरल insurance को सातों के सातों principles एप्लीकेबल है। तो मार्क्स आपके जाने नहीं चाहिए। एग्जाम में पूछा insurable interest is applicable to dash, insurable interest is applicable to dash type of insurance, applicable to all types of insurance, चाहे वो लाइफ हो या जनरल insurance हो। कंफ्यूजन में ना रहे, इसके लिए चीजें मैंने क्लियर की, चीजों को आसान किया ताकि लंबे समय तक आपको चीजें याद रहें। फ्रेंड्स, तो ये हमारे सेवन principles आज हमने कवर किए। उम्मीद करता हूं कि आपको चीजें समझी रहेंगी। इसको बहुत अच्छे से आपने तैयार कर लेना है। और मैंने आपको बता दिया कि अभी मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं, आज हमने जो टॉपिक कवर किया है और उसके अलावा आपको बाकी वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कभी भी आपको कोई भी टॉपिक पे वीडियो देखना सुनना हो तो कुछ टिप्स ऊपर लिखे हुए हैं। सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो फ्यूचर वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको आता रहेगा, क्योंकि डेली मैं आपके लिए वीडियोस अपलोड करते रहता हूँ। कभी-कभी तो मैं दो से तीन वीडियोस भी अपलोड करता हूँ। यस, तो आप जैसे ही मेरे चैनल पे क्लिक करोगे ना तो होम पेज ओपन होगा। होम पेज ओपन होगा तो वहां पे एक वर्ड दिखेगा प्लेलिस्ट, वहां क्लिक करोगे तो फोल्डर्स बने हुए हैं chapter wise, standard wise folders बने हुए हैं। आपको जो चैप्टर चाहिए, जो स्टैंडर्ड का चाहिए, आप वहां जाके जो टॉपिक आपको चाहिए आपके पसंद का, वहां जाके वो वीडियो आप देख सकते हो। Thank you all for your love and support.